आपने मेरे लास्ट स्पीति के शॉट में देखा होगा कि हम पहुंच चुके थे चितकुल और वहां से निकल पड़ा था स्पीति की तरफ। इन बिटवीन मेरी बाइक के ब्रेक फेल हो गए। जैसे तैसे करके मैं हाईवे पे पहुंचा, मैंने पेट्रोल फिल फिल कराया क्योंकि मुझे पता चला था इसके बाद आगे कोई पेट्रोल पंप नहीं आने वाला। थोड़ा आगे जाते ही कल्पा की तरफ ये रास्ता मुड़ता है। मुझे लगा कि ये ही रास्ता स्पीति की तरफ जाता होगा। ऊपर जाने के बाद मैंने नजारा देखा किन्नर कैलाश का, पर मैं अपने ऑलमोस्ट दो घंटे खराब कर चुका था, जिसकी वजह से शाम हो चुकी थी। इन बिटवीन मुझे कल्पा से निकल के कहीं बीच में स्टे करना पड़ा। सुबह निकला फिर अपने सफर पे। इन बिटवीन एक ब्रिज आता है जहां पे दो नदियों का संगम होता है। मैं वहां पहुंचा। एक नदी जो आ रही थी तिब्बत चाइना की तरफ से और एक आ रही थी स्पीति की तरफ से, जो कि दोनों मिलने के बाद सतलुज बन रही थी। मेरा टारगेट मैंने बनाया था कि आज की डेट में मुझे नाको तक पहुंचना है। नाको वो जगह थी जहां पे इंडो चाइना का लास्ट विलेज लगता था। चाइना बॉर्डर हार्डली आठ किलोमीटर की दूरी पे था। वहां पे एक ऐसी मोनेस्ट्री थी जिसके अंदर 600 साल पुरानी ममी थी। सुनने में आया था कि उसके अभी तक बाल और नाखून बढ़ते हैं। इस चीज को आप पूरा अच्छी तरह देखना चाहते हो तो डेफिनेटली आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हो।